हेलो एवरीवन वेलकम टू दी रिविट आर्केटेक्ट्चर टूटोरियल स्रीज आज की वीडियो में हम सीखेंगे की वोल की जो लोकेशन लाइन है वो कितने टाइप्स की होती है और वो किस तरह से उनको हम यूज करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप ऐस युटैوب चैनल पर नहीं है तो प्लीस इस यूटैوب चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा एक और बात में कहना चाहूंगा अगर आपको मेरा काम को आप सपोर्ट करना चाहते हो तो आप पैट्रियोन जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहाँ पे जाके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं जर असल पेट्रोन में होता क्या है पेट्रोन में अगर आप किलिक करेंगे उस लिंक पे तो आपको एकाउंट बनाने का ऐगा फिर आप पेमेंट का ऑप्षिन आएगा तो जो आप कितना भी पेमेंट कर सकते हैं जो मिनिमम पेमेंट में रखा हूआ है वो है 10 डॉलर और 10 dollars अगर आप pay करते हैं Indian people यो Indian लोग हैं वो भी से pay कर सकते हैं और भार की वे लोग pay कर सकते हैं 10 dollars जब आप pay करेंगे Indian currency में automatic convert हो जाएगा तो pay करने का फायदा ये है कि मैं आप से को number शेर करूँगा आप मेरे को call कर सकते हैं आप बात कर सकते हैं और आपकी दि land पे आपको किसी टॉपिक के किसी सॉप्फरेर पे विडियो तुटोर्लयल चीए तो आपकी दिमान पे बन सकता है और वीडियो के अधर आपका नाम भी शो होगा तो ये इसके बेनिमफिट्स हैं कि आपकी दिमान पे वीडियो बनेगी और आपसे मैं चैट भी कर सकता हूँ वर्टसप पे और बात भी कर सकता हूँ आपकी किसी भी सीविल इंजिरिंग प्रॉब्लम्स को लेके तो ये एक मन्त का प्लान होता है टैन डॉलर्स पर मन्त प्लीज सपोर्ट कीजिएगा मुझे क्योंकि सिविल इंजिरिंग टॉटोरियल सिरीज में ओडियंस बहुत कम है जिससे व्यूज बहुत कमाते है और अर्निंग बहुत कमाती है तो मेरे मॉटिवेशन को बनाते हुए आप प्लीज पैट्रियोन पे मुझे सपोर्ट जरूर करिएगा तो चलिए स्टार्ट करते है तो हम सबसे पहले रेविट आर्किटेक्चर को आउन कर लेते हैं उसके बाद हम आर्किटेक्चर टैंपलेट को यूज ले लिते हैं अब यहाँ पे जब हम वोल को सेलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे एक आपशन आता है लोकेशन लाइन इस लोकेशन लाइन की ही बात हम कर रहे हैं कि क्या होती है और इसमें जितनी भी टाइप साथ सबको हम समझेंगे अराम से स्टेप बाइ स्टेप तो सबसे पहले में एक वोल ड्रो कर लेता हूँ और वोल हम लेते हैं ये वाली इसको मैं एक चोटी सी वोल जूम जदा कर लेते है Wak a क्या BUCK 라an खूँ और यहां पे जाके आप इसको कर लिए रेलिस्टिक और यहां पे जाकर कर दीजिए fine जो इसकी सारी detail नजर आई देखिए ये है हमारी wall ठीक है तो सबसे पहले जो हमारी जो wall है इसको समझते हैं देखिए ये होती है हमारी core wall ये है हमारी core wall जो मजबूती देती है जो strength देती है जो main wall है उसके बाद यह finishing है, किसी material की यह finishing है, उसके बाद यह है, उसके बाद ब्रीक है, उसके बाद दूसरी finishing है, और इसके पाद एक पतली सी layer यहाँ पर finishing है, यह अलग लगता है, तो total wall की thickness हमारी जाती है यह, बट जो core wall है, जो main wall है, जिसके साहरे सब कुछ तिका हुआ है, इसमें कोई wall draw करता हूँ, तो आप जरा देखेंगे कि जो मेरा mouse का cursor है, center line है, dash dash वाली, वो कहां सजा रही है होके, वो इस पूरी wall के thickness के बीच में सजा रही है, यानि कि वो पूरी wall का center line ले रहा है, यानि कि हम जब draw करेंगे, तो distance measure जोगा, वो पूरी wall के center line से होगा, ठीक है, इ अगर हम इसे rotate करना चाहें, तो यहाँ click करके, मैं दुबारा से यहाँ पर click करके, इस तरह से rotate करूंगा इसको, जो भी distance होती है, वो center से लेता है, ठीक है, चलिए इसको change करते है, wall और हमने यहाँ पर change करते है, core center, ठीक, एक एक चीज को समझेंगे, wall center आप समझेंगे, यान पूरी thickness का center, कहीं भी आ सकता हो, पूरी thickness का center, अब हम second point लेते ही, core center, जैसे कि मैं आपको पता चुका हूँ, core यह है, तो साइद इसी का center होना चाहिए, चलिए देख लेते हैं, wall और यहाँ पर core center, और यह हमने draw की, यह देख सका, देखिए आप, इस center line कहां से लेता है, dash dash line देखिए, dash dash line, यह है हमारा core और इसका center, अभी distance यहाँ से measure करेगा, ठीक है, अच्छा, एक सवाल उठता है कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों है, यह क्यों दिया हुआ, देखिए, जब भी हम कोई plan वाला नाते हैं, तो उसमें main wall होती है, बाद में interior में जो भी हम उसमें design देंगे, finishing देंगे, उसको हम count नहीं करते हैं, जब plan बनता है, तब main wall होती है, तो distance जो होती है, main wall के interior, exterior और center से भी कहीं से हो सकती है, ठीक है, इसलिए हमें option दिया हुआ है, तो ठीक है, हम जब core करते हैं, तो core में यह होता है, और जब हम center करते हैं, तो overall thickness, ठीक है, next option क्या है हमारा, finish face, exterior, exterior यानिंग बाहर का face, और finish, यानिंगी finishing यानिंग जो भी उस पर लगा हुआ है wall पे, क्या लगावा है wall पे, यह सब चीज़े लगे हुआ है, तो देखिए, यह देखिए, यह हमारी wall है, और wall का यह interior part है, और यह exterior part है, तो exterior यह आउटर में हमारा यह face है, तो outer face जो है, से distance measure करेगा, वहीं से wall बनाएगा, इस तरीके से, ठीक है, अब next को चलते हैं, finish, finish लिखा रहा है यानिंगी overall, ठीक है, अब यह interior overall लेगा, देखिए, यह interior face है, और overall पूरी wall के thickness के, जो interior face है, उसको यह बोल रहा है, next option देखते हैं, core, core का exterior बताइए, क्या होगा, guess कीजिए, 5 second है, 1, 2, 3, 4, 5, core का exterior होगा, यह, और core का interior होगा, यह, ठीक है, देखते हैं, यह, देखिए, core का exterior यह है, ठीक है, अब दिबारा हम इसको change करते है, core interior, और core interior देखिए, यह, core interior आपको और zoom करता है, यह वाली line है, ना कि यह white वाली line, जो white सर्फ ठीकने से, उसके outer oil नहीं, यह वाली है, क्योंकि हमारी core यहां से, यहां तक एकेवल, ठीक है, तो जब हम इस तरह की wall यूज करते हैं, तब हमारा यह core interior, core exterior, यह सब हमारा काम आता है, तो इसी को बोलते हैं, wall की location line, अगर यह आपको समझ में आया हो, और इससे आ description में दिया हुआ जो link है, patreon का, उस पे जा के आप मेरे को support कर सकते हैं, thank you